बेदाग और गोरी त्वचा सभी की चाह होती है लेकिन आज की लाइफस्टाइल और धूल मिट्टी से हमाई स्किन पे एक्ने टैनिंग डल स्किन जैसी प्रॉब्लम हो जाती है आज मैं स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए एक हम रेमेडी लेके आई हूँ जिससे आपकी स्किन ग्लोइंग और खुबसूरत हो जाएगी वेडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें इसके लिए आपको चाहिए चावल का आटा अब कच्चे चावल को मिक्सी में पीस कर इसका आटा बना लें चावल के आटी का फेस पैक लगाने से चैरे को कई तरह के फायदे होते हैं चावल का आटा स्किन वाइटिंग एजेंट की तरह काम करता है जिसे त्वच्चा की रेड़ स्किन भी हट जाती है और चैरे पर अलगी निखा रहाता है शायद आपको पता ही होगा कोरियन की महिला है दुनिया भर में अपनी बेदाग चमदगा स्किन के लिए काफी जानी जाती है कोरियन की लोग ज्यादा तर चावल से बने प्रोडेक्टों का इस्तमाल कर जाले फिर इसमें एक चमच एलॉवेरा जेल मिलाना है मैंने यहाँ पतांजली का एलॉवेर जैल लिया है इसे अच्छे से मिक्स करके फिर इसमें कुछ गुणदे नीबु की डाले नीबु हमाई سकिन में नैच्रल ब्लीचिंग का काम करके हमाई स्कीन को बेदाग बनाता इस पैक को अपने चेरे पे लगाना है अच्छे से दो मिनट के लिए मसाज करें फिर 15-20 मिनट बार अपने चेरे को नौर्मल पानी से धोले ध्यान रहे इस पैक को इस्तमाल करने के बाद आप फेस वोज का यूज ना करें इस पैक का इस्तमाल आप हफ्ते में एक बार जरूर करें यह पैक आपकी स्कीन में अलगी चमक और निखार लेकर आएगा तो फ्रेंड्स यह थी आज की मेरी रेमेडी आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक जरूर करें थैंक यू